रायपुर जिले से एक ऐसा वीडियो सामने आया है जो कि कानून व्यवस्था को कटघरे में खड़े करता है। लगातार चाकूबाजी होने के बाद भी ऐसे चाकूबाज पुलिस के गिरफ्त में नहीं आ रहे हैं। ऐसा ही एक वीडियो रायपुर से रविवार दोपहर 12 बजे का है। वीडियो में 35 से 40 युवक के हाथ में चाकू, तलवार और खंजर लिए एक गली में घूमते हैं और लोगों को धमकाते हुए कहते हैं कि उनका कौन क्या कर लेगा। युवक पूरे समय हथियार लहराते हैं और लोगों को गालियां देते रहते हैं। इस दौरान कुछ युवक लोगों को धमकी भी देते हैं कि अगर दम है तो लोग घर से बाहर निकले, तो कुछ हथियारबंद युवक लोगों को जान से मारने तक की धमकी देते हैं। समता कॉलोनी राधा कृष्ण मंदिर के निवासियों ने बताया कि पास ही नशे का कारोबार करने वाले युवकों से रामनगर गुढ़ियारी क्षेत्र में नशे का कारोबार करने वाले गिरोह से विवाद चल रहा है, जिसके कारण आए दिन ऐसी घटनाएं होती रहती हैं। 27 अप्रैल को इसी विवाद के दौरान रामनगर के लड़कों ने समता कॉलोनी के कमल बाग नामक युवक को चाकू मारकर घायल कर दिया था, लेकिन मामले को रफा दफा कर दिया गया। वहीं इतनी बड़ी संख्या में हथियारबंद युवकों के मोहल्ले में आतंक मचाने से स्थानीय लोग दहशत में आ गए हैं और बता रहे हैं कि आए दिन छोटी मोटी घटनाएं होती थी, लेकिन इतना बड़ा रूप ले लेगी इसकी कल्पना भी नहीं किया था। ऐसे में कॉलोनी में किसी दिन भी बड़ी आपराधिक घटना हो सकती है। कुछ स्थानीय लोगों ने बताया कि इसकी शिकायत कई बार स्थानीय थाने में दी गई, लेकिन आज तक कोई कार्यवाही नहीं की गई। जिस दिन का यह वीडियो है उस दिन भी डायल 112 में शिकायत की गई थी। पुलिसकर्मियों ने आश्वासन दिया था, लेकिन ना तो किसी की गिरफ्तारी हुई और ना ही किसी से शिकायत दर्ज की गई। लोगों का कहना है कि हथियारबंद युवकों ने दोबारा लौटकर आने की बात कही है, जिसके कारण कॉलोनी में भय का माहौल है। समता कॉलोनी के इस वीडियो से एक बात तो जरूर साबित होती है कि असामाजिक तत्वों में कानून का डर कम होता जा रहा है, तभी इस प्रकार की घटनाएं सामने आ रही हैं। राजधानी में खुलेआम हथियार लेकर घूमते और धमकी देने वालों के वायरल वीडियो के बाद पुलिस ने तीन बदमाशों को गिरफ्तार किया है। साथ ही पुलिस ने गिरफ्तार तीनों आरोपियों का उसी जगह से जुलूस निकाला जहां से हथियार लेकर धमकी दे रहे थे। हालांकि शेष आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। गौरतलब है कि समता कॉलोनी इलाके में कुछ युवक धारदार हथियार लहराते नजर आए थे। दिन दहाड़े बेखौफ आरोपियों की गुंडागर्दी से पुलिस की कार्यप्रणाली भी सवालों के घेरे में आ गई थी।